नमस्कार दोस्तों, तो चलिए दोस्तों आज के इस शानदार लेक्चर में ना हम दोस्तों जानने वाले हैं कि apshisht jal जो होता है उसके कारण एवं निपटान, जो चैप्टर का नाम है दोस्तों, इस अध्याय में हम सीखने वाले हैं apshisht jal और दोस्तों कारण और उसके जो निपटान है ना क्या हो सकते हैं और किसके कारण apshisht jal होता है और apshisht jal क्या होता है, आज इस सब का मतलब हम पूरे बारीकी से समझेंगे। तो दोस्तों आपको कुछ नहीं करने, वीडियो को लास्ट तक देखनी है। जी हाँ दोस्तों, एक बात और भी बता देते हैं कि जब भी आपको कोई भी वीडियो में अगर दोस्तों आपको नहीं आता है समझ में, तो मैं आपको बार बार कह रहा हूँ कि आपके वीडियो के थोड़ा नीचे लिखा हुआ मिलेगा कमेंट, दोस्तों उसमें लिखनी है कि वीडियो ख़राब है कि वीडियो अच्छा है, मतलब आपको जो मन करे ना कमेंट कर दीजिए, लेकिन हाँ अच्छे कमेंट कीजिएगा दोस्तों, गलत कमेंट करने पर मैं आपको रिप्लाई नहीं दूंगा, आप अच्छे कमेंट कीजिए, मैं आपको रिप्लाई हमेशा दूंगा। तो चलिए दोस्तों आज का जो चैप्टर है ना, उस चैप्टर का जो नाम है दोस्तों apshisht jal और दोस्तों कारण एवं निपटान, यही दोस्तों चैप्टर का नाम है। तो दोस्तों आज जो है यह लेक्चर क्या है देख लेते हैं। लेक्चर है दोस्तों वन, लेक्चर वन है दोस्तों, और क्लास जो है सातवां के लिए है दोस्तों, क्लियर। और दोस्तों बाय pappu guru के द्वारा हो रहा है दोस्तों, मैं हूं pappu guru, क्लियर दोस्तों। तो अब देखते हैं कि आज, और दोस्तों हाँ यह जो टाइम है ना दोस्तों, मात्र 10 बजे वीकली, मात्र संडे के दोस्तों, समझे दोस्तों, आपको वीकली होगा दोस्तों, वो भी संडे के होगा और मात्र 10 बजे होगा, क्लियर। तो 10 बजे होगा दोस्तों। हम्म, तो चलिए दोस्तों आज टाइम जो मैं आपको बताया, क्या टाइम बताया कि टाइम जो है आपको 10 बजे से होगा और वीकली होगा, यानी दोस्तों साप्ताहिक होगा, और वो भी दोस्तों संडे के होंगे। तो दोस्तों आज जो हम कोशिश करेंगे कि यह जो चैप्टर है दोस्तों समाप्त ही हो जाएगा, आज हम कोशिश करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों आज हम सबसे पहले क्या जानने वाले हैं वो उसके विषय में अब हम चर्चा कर लेते हैं। दोस्तों apshisht jal कारण एवं निपटान, उससे पहले हम जानेंगे apshisht jal क्या होता है और उसके बाद जानेंगे दोस्तों धीरे धीरे कारण और उसके निपटान। तो जहां नहीं आएगा दोस्तों ज़रूर बताइएगा। चलिए तो आज के इस मज़ेदार लेक्चर को सबसे पहले apshisht jal से शुरुआत करते हैं। आपके सामने ये जो दिख रहा है ना, एकदम बारीकी से समझाएंगे दोस्तों। आपके सामने ये जो दिख रहा है, क्या दिख रहा है? apshisht jal. ये apshisht jal होता क्या है दोस्तों जब आप खाना खाते हैं तो खाना खाने के बाद दोस्तों जब हाथ धोते हैं तो क्या दोस्तों जो हाथों में से जो गंदे निकलते हैं क्या वह आप दोबारा यूज में लेते हैं, यानी दोस्तों उसको दोबारा क्या प्रयोग करते हैं? नहीं ना दोस्तों, वो हो गया आपको apshisht jal. या दोस्तों जब आप स्नान करते हैं, दोस्तों जब आप स्नान करते हैं तो स्नान करने के बाद जो पानी होता है दोस्तों, क्या आप उसका उपयोग करते हैं? जी हाँ, बहुत लोग होंगे जो उपयोग करते होंगे और कुछ लोग ऐसे हैं जो उपयोग नहीं करते होंगे, और वो दोस्तों उपयोग भी करते होंगे तो खेती के लिए करते होंगे, ना ही कि पीने के लिए। समझे दोस्तों? तो apshisht jal आपको आया कि नहीं आया? दोस्तों क्या आप नाली समझ रहे हैं? नाली जहाँ से दोस्तों जैसे अस्पताल हो गया, अस्पताल से जो निकलते हैं जो गंदे, वे आपको क्या है? apshisht jal है। या दोस्तों हम ये कह सकते हैं कि हमारे घरों में जो नालियाँ होती है वो भी एक क्या है? अपशिष्ट, उसमें जो जल बहती है वह भी एक apshisht jal है दोस्तों। apshisht jal बस इतना समझिए दोस्त कि apshisht jal का मतलब आपको होता है खराब जल। इतना आपको आया या नहीं आया? तो चलिए दोस्तों, apshisht jal का जो परिभाषा है किस तरह से हो सकता है? तो दोस्तों apshisht jal का परिभाषा आप चाहे तो स्क्रीनशॉट वीडियो को रोक रोक कर दोस्तों आप ले सकते हैं क्लियरली। तो दोस्तों लिखा हुआ है खराब जल को दोस्तों हम बोलते हैं apshisht jal, समझे? खराब जल को बोलते हैं हम apshisht jal. इतना तो आया क्लियरली। तो चलिए अब देखते हैं आगे हम क्या सीखने वाले हैं। दोस्तों आगे है जल की मूलभूत आवश्यकता है। दोस्तों जल की मूलभूत, मूलभूत कहने का मतलब दोस्तों अत्यंत, बहुत बहुत अच्छा, मतलब बहुत जरूरी। तो दोस्तों जल की मूलभूत यानी दोस्तों अत्यंत यानी बहुत आवश्यकता है। आपको से मैं कह रहा हूं दोस्त कि जल जो है उसको बहुत अत्यंत मतलब बहुत ज़्यादा मतलब ज़रूरी आवश्यकता है लोगों के लिए, जीवों के लिए। तो दोस्तों इसका आपका जो उत्तर है क्या होगा? तो आपका जो दोस्तों उत्तर होगा कुछ इस प्रकार से होगा। दोस्तों आपका जो उत्तर होगा, हाँ समझ में आया या नहीं आया, इतना आया ना। तो चलिए दोस्तों अब आगे देखते हैं कि आगे हम क्या-क्या सीखने वाले हैं। दोस्तों आगे है जल एक गंभीर समस्या है। दोस्तों सवाल है, यानी दोस्तों हम समझ रहे हैं कि जल जो है एक गंभीर समस्या है। दोस्तों हम कैसे कह सकते हैं कि जल जो है एक गंभीर समस्या है? कैसे, आखिर हम कैसे कह सकते हैं कि जल जो है गंभीर समस्या है? तो चलिए हम इसका उत्तर से समझते हैं कि जल एक गंभीर समस्या किस तरह से है।
दोस्तों जल एक गंभीर समस्या है क्योंकि आज भी हमारे देश में, जी हाँ दोस्तों, आज भी हमारे देश में लोग पानी के लिए कई मीटर दूर तक चले जाते हैं। जल जो है ये क्या है? जल जो है वर्तमान समय में दोस्तों क्या होता है कि स्वच्छ जल के लिए दोस्तों ऐसे लोग होते हैं जो कि बहुत दूर तक मतलब जल के लिए चले जाते हैं। दोस्तों जल एक गंभीर समस्या है कि क्योंकि दोस्तों जल नहीं रहेंगे ना तो जीवों को रहना असंभव है। क्लियरली इतना आया या नहीं आया? दोस्तों जल एक गंभीर समस्या कैसे है? क्योंकि दोस्तों जल नहीं रहेंगे तो आपको या हमको या अन्य जीवों को दोस्तों बहुत हानियाँ पहुंचेगी। क्लियर? तो आपको इतना आ गया होगा, तो आप समझ गए कि जल एक गंभीर समस्या किस तरह से है। दोस्तों आज जो है बहुत घरों में सुविधा है जल लाने के लिए, बट दोस्तों पहले के ज़माने में क्या होते थे कि पानी जो ना दूर दूर लोग मतलब जाते थे पानी के लिए, समझे दोस्तों। तो आगे देखते हैं कि आगे हम क्या सीखने वाले हैं। तो आगे है दोस्तों जो 22 मार्च को ना हम विश्व जल दिवस मनाया जाता है। दोस्तों 22 मार्च को विश्व जल दिवस मनाया जाता है और यह जो ना 2005 ईस्वी एवं 2015 के समय में दोस्तों यानी अवधि में दोस्तों घोषित किया गया। क्लियर दोस्तों, 22 मार्च को आपको क्या मनाया जाता है? जल दिवस मनाया जाता है। तो याद रखिएगा दोस्तों, इतना आपको आया या नहीं आया। तो चलिए दोस्तों अब हम आगे देखते हैं आगे क्या सीखने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, इतना आया या नहीं आया मैं आती मैं आपको कमेंट में देखूंगा जवाब। ठीक है दोस्तों, चलिए अब आगे देखते हैं कि आगे हम क्या-क्या सीखने वाले हैं। दोस्तों लिखा हुआ है क्या apshisht jal यानी दोस्तों खराब जल को अच्छा करके यानी दोस्तों स्वच्छ, स्वच्छ यानी समझ रहे हैं साफ सुथरा दोस्तों, अच्छा कर दोस्तों पुनः उपयोग में लाया जा सकते हैं। दोस्तों क्या apshisht jal को स्वच्छ यानी दोस्तों अच्छा कर पुनः उपयोग में लाया जा सकता है? जी हाँ दोस्तों, लाया जा सकता है या नहीं? मैं आपका जवाब खोज रहा हूँ, जल्दी से बतलाइए दोस्तों कि क्या apshisht jal को दोस्तों स्वच्छ कर उपयोग लाया जा सकता है? तो दोस्तों हाँ, स्वच्छ जल हो सकते हैं। apshisht jal को हम चाहें तो स्वच्छ जल कर सकते हैं। क्लियर? तो अब देखते हैं हम कि आगे इसका जो उत्तर होगा आपको लिख लेनी होगी दोस्तों, हाँ लिख लेनी क्या है, हाँ। और किस तरह से साफ किया जाएगा दोस्तों, मैं आपको अभी तुरंत आगे ही बताने ही वाला हूं कि apshisht jal को हम स्वच्छ कर मतलब कैसे मतलब उपयोग कर सकते हैं। अब इतना अपशिष्ट नहीं समझे। तो चलिए अब आगे देखते हैं आगे हम क्या-क्या सीखने वाले हैं।
दोस्तों आगे है वाहित मल किसे कहते हैं। दोस्तों मैं आपको बारीकी से बता रहा हूं कि वाहित का मतलब होता है दोस्तों बहने वाला। दोस्तों जो बह रहा है ना वो होता है आपको वाहित, और दोस्तों मल कहने का मतलब आप समझ लीजिए गंदे, समझे, यानी गंदे पदार्थ। तो दोस्तों वाहित मल यानी दोस्तों बहने वाले गंदे पदार्थ को बोलते हैं हम वाहित मल। इसका जो परिभाषा होगा क्या होगा, तो इसका जो परिभाषा है दोस्तों कि मानव का विष्ठा, मूत्र, रसोई घर का गंदा पानी तथा दोस्तों स्नान और धुलाई का गंदा जल आदि जो शामिल होते हैं ना, तब हम उसको कहते हैं कि वह जो है दोस्तों वाहित मल है। वाहित मल हम कब कहेंगे, जब जंतुओं का अपशि-, जंतुओं का अपशिष्ट पदार्थ एवं स्नान करने का जल एवं दोस्तों कपड़ा धोवे उनका वे जल, ये सब आपको जब किसी चीज़ से गुजरेंगे यानी दोस्तों बहेंगे तो आप समझ लीजिए कि वह जो है एक वाहित मल है। ठीक है, तो वाहित मल आपको आया कि नहीं आया वीडियो के कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो चलिए अब देखते हैं कि आगे हम क्या क्या सीखने वाले हैं। तो आगे सीखने वाले हैं दोस्तों कि संदूषक क्या होता है। तो संदूषक क्या होता है, तो चलिए दोस्तों हम इसको परिभाषा से समझते हैं कि संदूषक जो होता है वह क्या होता है। तो दोस्तों संदूषक का जो परिभाषा है ना कुछ आपके सामने इस प्रकार का है। संदूषक दोस्तों वाहित मल यानी दोस्तों बहने वाला मल जो होता है ना वह द्रव रूप से, द्रव रूप कहने का मतलब दोस्तों सबसे पहले द्रव यानी दोस्तों लिक्विड समझ रहे हैं, यानी दोस्तों जो बह सकता हो, तेल समझ रहे हैं, उसी तरह मतलब पानी की तरह ही दोस्तों वाहित मल जो होता है पानी की तरह यानी द्रव रूपी की तरह दोस्तों अपशिष्ट होता है, यानी दोस्तों खराब होता है। पानी की तरह यह कितना होता है मतलब खराब होता है, इतना आया कि नहीं आया, ठीक है। तो पानी की तरह यह क्या होता है, द्रव रूपी खराब होता है। और इसमें ना दोस्तों अधिकांश, इसमें अधिकांश की जल की मात्रा होती है। थोड़ी सी इसको साइज में छोटी कर ले रहे और आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसके बाद हम समझाने का प्रयास करते हैं। तो तीन तक हम गिनती गिनते हैं और आपको स्क्रीनशॉट ले लेनी है, वन टू थ्री। तो चलिए अब हम देखते हैं दोस्तों, हमने अभी आपको क्या बताया कि इसमें ना अपशिष्ट सॉरी इसमें अधिकांश जल होते हैं। इसमें अधिकांश दोस्तों क्या होते हैं, जल की मात्रा होती है। अधिकांश कहने का मतलब होता है आपको जल की मात्रा ज़्यादा होती है, जिसमें घुले विभिन्न प्रकार के दूषित पदार्थ होते हैं। क्लियर, जिसमें दोस्तों क्या होते हैं, विभिन्न प्रकार के दूषित पदार्थ होते हैं। दूषित पदार्थ कहने का मतलब दोस्तों खराब से खराब पदार्थ। तो दोस्तों वही दूषित पदार्थ जो होते हैं ना आपको कहलाते हैं संदूषक। क्या कहलाते हैं, वही पदार्थ दोस्तों आपको कहलाते हैं संदूषक।
इतना आपको आया कि नहीं आया, बस इतना समझ लीजिए दोस्तों। जैसे हमने apshisht jal का उदाहरण दोस्तों बताया, उसी प्रकार है संदूषक, कि संदूषक जो होता है वह क्या होता है। तो संदूषक आपको आया या नहीं आया समझ लीजिए। संदूषक जैसे apshisht jal है उसी प्रकार ये भी है। क्लियर। तो चलिए अब देखते हैं आगे हम क्या सीखने वाले हैं। दोस्तों आगे हम सीखने वाले हैं वाहित जल में दोस्तों बहने वाला जल में पाई जाने वाली अशुद्धियाँ, यानी दोस्तों अशुद्ध, जैसे शुद्ध नहीं हो दोस्तों वो बिल्कुल शुद्ध नहीं हो। तो दोस्तों शुद्ध कहने का मतलब समझ रहे हैं, अच्छा तनी बढ़िया, ठीक है। तो दोस्तों अशुद्धियों के कुछ सामान्य उदाहरण देखते हैं इस प्रकार। तो चलिए दोस्तों पहला जो अशुद्धियाँ है कार्बनिक अशुद्धियाँ। पहला जो दोस्तों है कार्बनिक अशुद्धियाँ। अब दोस्तों कार्बनिक अशुद्धियाँ क्या क्या होते हैं, तो दोस्तों कार्बनिक अशुद्धियाँ जो होते हैं ना, मानव का मल, जैविक अपशिष्ट पदार्थ, समझे दोस्तों, मानव का मल और जैविक अपशिष्ट पदार्थ, यानी दोस्तों जिंदा जो जीव होते हैं ना वे कभी मर जाते हैं तो उनका जैविक वे होते हैं आपको जैविक अपशिष्ट पदार्थ। और दोस्तों तेल और यूरिया जिसको दोस्तों बोलते हैं मूत्र भी, और फल और सब्जी का कचरा को भी बोलते हैं क्या, ये सब आपको होते हैं कार्बनिक अशुद्धियाँ। तो इतना आपको आया कि नहीं आया, कार्बनिक अशुद्धियाँ किन को कहते हैं? तो कार्बनिक अशुद्धियाँ आप समझ लीजिएगा कि अपशिष्ट पदार्थ, तेल, यूरिया, फल और सब्जी का कचरा जो होता है यह आपको सॉरी कार्बनिक अशुद्धियाँ होती हैं, समझे। तो अब देखते हैं इसका स्क्रीनशॉट वीडियो को रोक कर आप ले लीजिए, ठीक है। तो चलिए अब आगे देखते हैं कि आगे हम क्या सीखने वाले हैं। आगे सीखने वाले हैं दोस्तों अकार्बनिक अशुद्धियाँ। तो दोस्तों अकार्बनिक अशुद्धियाँ देख लीजिए आपके सामने हैं। दोस्तों कार्बनिक कहने का मतलब आपको हम नहीं समझा। कार्बनिक कहने का मतलब होता है दोस्तों जैसे आपको इसमें क्या दिख रहा है दोस्तों, दिख रहा है कि apshisht jal जो है, अपशिष्ट जो पदार्थ है दोस्तों, अपशिष्ट पदार्थ जो है तेल है, यूरिया है दोस्तों, और फल जो है, लगता है कि यह जो है मिट्टी में यानी दोस्तों मिल सकता है। क्लियरली यह जो है अच्छा से मिल सकता है। दोस्तों अब देख लेते हैं कि अब जो अकार्बनिक है कुछ इस प्रकार से है। दोस्तों अकार्बनिक है नाइट्रेट। अब ये नाइट्रेट है दोस्तों, तो यह नाइट्रेट जो है क्या यह अच्छा से घुल मिल जाएगा? क्या यह घुल जाएगा क्या में दोस्तों, मिट्टी में? नहीं ना। तो दोस्तों यह अकार्बनिक है इसलिए तो नाइट्रेट हो गया दोस्तों, और फास्फोरस, फास्फोरस और धातुएं, ये सब जो होते हैं ना आपको अकार्बनिक अशुद्धियाँ होती हैं। अकार्बनिक अशुद्धियाँ आपको आया या नहीं आया तो आप स्क्रीनशॉट पट से लीजिए। अब देखते हैं हम आगे क्या सीखने वाले हैं।
आगे सीखने वाले हैं दोस्तों पोषक तत्व। दोस्तों आगे सीखने वाले हैं पोषक तत्व। दोस्तों पोषक तत्व तो ऐसे भोजन के जो होते हैं ना, वे कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन एवं खनिज लवण इस टाइप के मतलब होते हैं। बट दोस्तों यहाँ जो पोषक तत्व है ना, यह apshisht jal के पोषक तत्वों के बात कर रहे हैं। क्लियरली दोस्तों, तो हम अभी आपको क्या बात करें, apshisht jal में जो हम बात करें पोषक तत्व, हम आपको पहले ही बताया कि ऊपर हम क्या बात करने वाले हैं कि अब हम बात करने वाले हैं कि जो होता है अति वाहित मल में पाई जाने वाले अशुद्धियों के बारे में बात करें तो ये सब वाहित बहने वाले जलों में पाए जाते हैं। पोषक तत्व नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास एवं दोस्तों जिंक की मात्रा। क्लियर, तो ये सब आपको पाए जाते हैं, समझे। तो अब देखते हैं आगे हम क्या सीखने वाले हैं। तो दोस्तों आगे है जीवाणु। अब दोस्तों जीवाणु से जो होता है रोग वह क्या क्या होता है, तो दोस्तों आपको पहला तो हैजा होता है, इसके बाद दोस्तों टाइफाइड होता है, इसके बाद टाइफाइड मियादी दोस्तों एक ही होता है ना, दोनों का मतलब ये दोनों साथ ही पढ़ाएगा दोस्तों, टाइफाइड मियादी बुखार, क्लियर। और दोस्तों निमोनिया, तपेदिक या दोस्तों क्षय रोग, पलेंग, पलेंग होगा दोस्तों, ये होगा पलेंग आदि रोग उत्पन्न करने वाले ये होती है। दोस्तों जीवाणु जो होते हैं ना, आपको हैजा यानी दोस्तों हैजा, रुक जाइए थोड़ी सी इसको साफ कर लेंगे तो अच्छा होगा। जा हम्म दोस्तों जीवाणु जो होते हैं हैजा, हैजा भी दोस्तों ये क्या है, बीमारी है। और टाइफाइड मियादी जो बुखार है वो भी बीमारी है दोस्तों और रोग है दोस्तों। और निमोनिया, तपेदिक या क्षय रोग, पलेंग आदि रोग उत्पन्न करते हैं दोस्तों जीवाणु। समझे दोस्तों, आपको इतना दूर आया कि नहीं आया। तो चलिए अब देखते हैं हम कि आगे क्या सीखने वाले हैं। और दोस्तों आगे है अन्य सूक्ष्म जीव। अन्य सूक्ष्म जीव जैसे दोस्तों मान लेते हैं बैक्टीरिया। बैक्टीरिया एक सूक्ष्म जीव है दोस्तों। सूक्ष्म जीव कहने का मतलब दोस्तों छोटा से छोटा जीव जिसको हम आंख से देख ही नहीं सकते हैं, मतलब खुले आंख से देख ही नहीं सकते हैं, उससे मतलब सूक्ष्मदर्शी के द्वारा देखा जा सकता है, वे होते हैं सूक्ष्म जीव। यानी दोस्तों छोटे जीव को बोलेंगे हम सूक्ष्म जीव, क्लियर। तो सूक्ष्म जीव जो होते हैं पेचिश आदि रोगों के उत्पन्न करने वाले एवं मृत जीवी होते हैं ये सब। मृत जीवी कहने का मतलब दोस्तों यह मृत जीव यानी मरा हुआ चीज़ों से यह क्या करते हैं ना कि आपको भोजन प्राप्त करते हैं, क्लियर। तो अब देखते हैं दोस्त कि आगे हम क्या सीखने वाले हैं।
आगे जो है दोस्तों आपके सामने है कि वाहित मल, वाहित मल यानी दोस्तों बहने वाले जो मल होते हैं, गंदे पदार्थ यानी खुले नालियों से जाकर पेयजल यानी दोस्तों पीने वाले जल के स्रोतों से मिलकर, जैसे पीने वाले जो जल स्रोत होते हैं ना, जो पीने वाले जल स्रोतों कहने का मतलब जैसे कुआं, चापाकल, ये सब हो गया दोस्तों, पीने वाले जलों का स्रोत, तो उसमें दोस्तों ये मिल जाते हैं, तो जिससे वातावरण क्या होता है, प्रदूषित हो जाता है। दोस्तों अगर वाहित मल खुले जो नालियों से बहती है दोस्तों, वो पीने वाला जो पानी के साथ मिलेंगे तो आपको पता है कि वो प्रदूषित होंगे ही होंगे। तो जिससे हमारा जो पर्यावरण है ना, यानी दोस्तों वातावरण है ना, आपको प्रदूषित हो जाएगा, यानी दोस्तों वह खराब हो जाएगा, समझे। तो दोस्तों वह प्रदूषित हो जाएगा तो दोस्तों आपको क्या होगा कि उसमें से ना, उन नालियों में से दोस्तों खतरनाक जो है ना मच्छर, खतरनाक दोस्तों मच्छर पैदा होते हैं। उन नालियों में से दोस्तों खतरनाक मच्छर पैदा होते हैं, जो कि मलेरिया, जैसे मलेरिया हो गया दोस्तों, और chikungunya, dengue, Zika virus, chikungunya जैसी बीमारियों के कारण होते हैं। ये सब दोस्तों बीमारियां उत्पन्न करते हैं आपके मच्छरों। और दोस्तों कहाँ के मच्छर तो नालियों के जो मच्छर होते हैं ना, आपको दोस्तों क्या करते हैं कि malaria, chikungunya, dengue, Zika virus दोस्तों इस तरह से बीमारियों का उत्पन्न वे सब करते हैं। इतना आपको आया कि नहीं आया तो आप पट से स्क्रीनशॉट लीजिए, वन इसको लीजिए, पहला नंबर दोस्तों इसको लीजिए, और इसके बाद दोस्तों लेने के बाद इसके बाद इसको लीजिए, इसको लीजिए, हम्म, दूसरा नंबर में इसको लीजिए। दोस्तों जहाँ नहीं आता है ना, जल्दी ही बताइएगा कमेंट में, ठीक है। आगे है क्या, आगे लिखा हुआ है दोस्तों, आगे थोड़ी सी इसको साइज बड़ी कर ले रहे हैं। आगे है दोस्तों वाहित मल के दोस्तों पेयजल, यानी दोस्तों पीने वाले जल होते हैं, यानी बहने वाले मल जो होते हैं जो दोस्तों, वो पीने वाले जल के स्रोतों में मिलने के कारण दोस्तों क्या होता है, जैसे मान लीजिए एग्जाम्पल दोस्तों, बह रहा है कोई जल और पीने वाला जल में क्या होता है कि वह जाकर मिल जाएगा ना दोस्त, तो क्या होगा कि मनुष्य और साथ ही साथ जंतु एवं पेड़ पौधे भी इससे प्रभावित हो जाएंगे। समझे दोस्तों कि वाहित मल जो है आपको समझ में आ गया कि वाहित मल से बहुत परेशानियां मनुष्य है नहीं अन्य जीवों को भी बहुत परेशानियां होगी। तो आपको इतना दूर आया कि नहीं आया? जी हाँ, आया कि नहीं आया? तो दोस्तों वाहित मल आपको आया कि नहीं आया? अब देखते हैं दोस्तों कि आगे हम क्या सीखने वाले हैं।
तो दोस्तों आगे है apshisht jal का प्रबंधन हम किस तरह से कर सकते हैं या किया जा सकता है दोस्तों। apshisht jal यानी दोस्तों खराब जल। अब ये दोस्तों खराब जल आपको पहले ही बताएं कि खराब जल आपको क्या हो सकता है, यानी दोस्तों वे जल जिसका हम उपयोग करते ही नहीं है वे आपको होते हैं दोस्तों apshisht jal. तो दोस्तों apshisht jal का कोई इलाज है, प्रबंधन है? यानी दोस्तों apshisht jal है तो क्या वह इधर उधर बहते चलेगा? नहीं ना। तो दोस्तों क्या किया जाएगा कि उसको अच्छे जगह खान कर या दोस्तों बहुत अच्छे मतलब सिवार खनवा कर दोस्तों उसमें मतलब रख दी, मतलब गड्ढा खनवा कर दोस्तों उसमें डलवा दिया जाता है ताकि apshisht jal जो है वो ज़्यादा फैले नहीं। तो apshisht jal का प्रबंधन आप बस आसानी से कह सकते हैं कि apshisht jal का जो प्रबंधन होगा आपको बहते हुए जलों को, यानी दोस्तों apshisht jal जो है उसको बहने न दिया जाए, यानी दोस्तों फैलने न दिया जाए, तो वह एक क्या है, apshisht jal का प्रबंधन है। और दोस्तों दूसरा क्या करेंगे, उसे गड्ढा खान कर और हम क्या करेंगे कि उसको रख देंगे किसी गड्ढे में, ठीक है। और दोस्तों और भी हो सकते हैं कि उसको हम ज़्यादा जो है पानी जो हम ज़्यादा का पानी का ज़्यादा हम उपयोग नहीं करेंगे तो वह भी हो सकता है apshisht jal का प्रबंधन। इतना दूर आपको आया कि नहीं आया? तो चलिए अब देखते हैं कि आगे हम क्या सीखने वाले हैं। और दोस्तों आपके सामने उत्तर ये है इसका, आप स्क्रीनशॉट इसका ले सकते हैं कि दोस्तों इसे इधर उधर न बहाया जाए तो वो बेहतर होगा। तो दोस्तों यह जो है apshisht jal का प्रबंधन है। क्लियर? तो चलिए दोस्तों हम आगे देखते हैं आगे क्या सीखने वाले हैं। आगे है दोस्तों घरों में शुद्ध, यानी दोस्तों शुद्ध समझ रहे हैं अच्छा दोस्तों पेयजल यानी पीने वाले जल की व्यवस्था जो है हम किस प्रकार से कर सकते हैं। दोस्तों आपको पता है तो बतलाइए कि घरों में दोस्तों हम शुद्ध पेयजल के लिए हम क्या-क्या व्यवस्था कर सकते हैं। तो पहला तो दोस्तों हम क्या करेंगे कि आप सब जानते ही होंगे कि आजकल के जो ज़माना है ना, ज़माना है बहुत बदलाव आ चुकी है दोस्तों। घरों में अगर हमको जल शुद्ध करना है तो पहले के लोग क्या करते थे कि कल वगैरह होता था तो उसमें जब कल से जब कोई चीज़ गंदे पदार्थ गिरते थे तो उसमें दोस्तों किसी कपड़ा, सूती कपड़ा को बांध दिया जाता था, लेकिन अब वैसा नहीं है। लेकिन दोस्तों वह जो है शुद्ध करने का एक व्यवस्था है, यानी पहला जो व्यवस्था हो जाएगा कि दोस्तों शुद्ध पेयजल के लिए हम कपड़ा जो है, कपड़ा से मतलब जो होता है नल, नलों में लगा दिया जाए तो यह एक व्यवस्था है। और दोस्तों हम चाहे तो फिल्टर से भी हम जलों को शुद्ध कर सकते हैं। फिल्टर जो होता है दोस्तों उसमें हम जल को अच्छे से रख सकते हैं, तो वह एक प्रकार का व्यवस्था ही है, फिल्टर के जरिए हम भी कर सकते हैं। और दोस्तों घरेलू उपाय से भी हम ना पेयजल मतलब पीने वाला जल को हम शुद्ध कर सकते हैं। कैसे दोस्तों, हम आपको बताने का प्रयास करें, क्या घरेलू उपायों के द्वारा दोस्तों हम शुद्ध पेयजल प्राप्त कर सकते हैं, कैसे? तो दोस्तों सबसे पहले आप एक गंदा मतलब जल लीजिए, मतलब एक बर्तन में गंदा जल लीजिए। दोस्तों एक बर्तन में आप गंदा जल लीजिए। तो दोस्तों जब एक बर्तन में आप गंदा जल लीजिएगा तो उसमें थोड़ी मतलब थोड़ी सी फिटकिरी डालिए और उसे चम्मच से अच्छी तरह मिला दीजिए। दोस्तों आपको देखने के कुछ देर के बाद आपको देखने को मिलेगा कि वह जो है उसमें थोड़ी सी पानी जो है साफ हो चुकी होगी दोस्तों। तो दोस्तों साफ हो गई तो हम उसको अब उपयोग कर सकते हैं, यानी दोस्तों पी सकते हैं। तो घरों में जो शुद्ध कर करने वाला जो पेयजल की जो व्यवस्था है हम फिटकरी से भी कर सकते हैं कि फिटकरी से भी पानी को हम साफ कर सकते हैं, बट ज़्यादा दिनों तक नहीं कर सकते हैं, पर कुछ दिन तक कर सकते हैं। तो घरों में शुद्ध पेयजल की जो व्यवस्था है ना कुछ इस प्रकार से हम कर सकते हैं। इतना आपको आया कि नहीं आया, ठीक है। तो चलिए अब देखते हैं कि आगे हम क्या सीखने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए हम आगे क्या सीखने वाले हैं अब देख लेते हैं। अब देख लेते हैं दोस्तों अपशिष्ट पदार्थ यानी दोस्तों कूड़ा कचरा का निपटान। दोस्तों हम कारण समझ लिए कि दोस्तों कूड़ा कचरा, जैसे आपको apshisht jal जो पाठ का नाम था apshisht jal कारण एवं निपटान इस टाइप का था। दोस्तों कारण आपको पता होगा कि apshisht jal जो है किसके कारण होते हैं। दोस्तों आप खुले जगह बहा दीजिएगा जल तो वह भी एक जो है apshisht jal जो है आपको कारण हो सकता है कि उसके कारण आपको गंदा फैलेगा। तो इसलिए आप ज़्यादा पानी को बर्बाद ना करें, नहीं तो आपको apshisht jal हो ही जाएगा। क्लियर? तो अब समझने वाले हैं दोस्तों कि apshisht jal यानी दोस्तों खराब जल, तो दोस्तों यानी दोस्तों कूड़ा कचरा, तो दोस्तों इसको निपटान हम कैसे कर सकते हैं। अपशिष्ट पदार्थ एवं दोस्तों कूड़ा कचरा को हम कैसे, आखिर कैसे हम इसको निपटान कर सकते हैं। यानी निपटान कहने का मतलब दोस्तों ऐसा कर दें ताकि उसे छुटकारा पा सकते हैं। तो हम दोस्तों क्या करेंगे ना कि कूड़े कचरे तो दोस्तों आप जान ही रहे होंगे कि उसमें बहुत चीज़ें मिले होते हैं, जैसे कि दोस्तों कपड़ा हो गया, अब पंख हो गया दोस्तों, शीशा, लोहा, लकड़ी, रबर, और दोस्तों इस प्रकार की जो चीज़ें होती है आपको कूड़ा कचरा में प्लास्टिक ये सब मिला होता है, कागज़, पत्ता और दोस्तों बचे हुए खाद्य अनाज ये सब आपको मिला होता है। तो उसको हम दोस्तों क्या करेंगे कि ये कूड़ा कचरा यानी दोस्तों अब हम सबको तो दोस्तों हम क्या बोलते हैं कूड़े में तो कूड़ेदान में तो हम डाल नहीं सकते हैं।
तो दोस्तों अपशिष्ट पदार्थ का जो निपटान है ना, हम बस उसको क्या करेंगे कि जो चीज़ जो मिट्टी में अच्छा से घुल जाएगा उसको हम एक किसी गड्ढा में डाल देंगे, और जो चीज़ मतलब घुलेगा नहीं उसको भी मतलब एक किसी दूसरे गड्ढा में, जैसे एक गड्ढा यहाँ खान दिए और एक गड्ढा यहाँ खान दिए, इसमें डाल देंगे वे पदार्थ जो मतलब वे पदार्थ जो मतलब गल जाती हैं, और इसमें डाल देंगे वे पदार्थ जो पदार्थ गलते नहीं हैं। तो इसको हम काला से करते रहें, इतना दूर आया। तो इस प्रकार से हम अपशिष्ट पदार्थ यानी कूड़ा को दोस्तों हम निपटा सकते हैं कि पदार्थ जो होता है गलने वाला उसको हम एक किसी गड्ढा में डाल देंगे और दूसरे को डाल देंगे। तो इस प्रकार से दोस्तों हो सकता है अपशिष्ट पदार्थ यानी दोस्तों कूड़ा कचरा का निपटान। ठीक है, तो आप चाहे तो लिख सकते हैं, वीडियो को थोड़ा सा पीछे करके दोस्तों जो हमने बोला वे आप लिख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो इतना आपको आया कि अपशिष्ट पदार्थ यानी कूड़ा कचरा को निपटान जो है किस तरह से कर सकते हैं। तो दोस्तों आप परिभाषा लिख सकते हैं कि apshisht jal को हम कूड़ा कचरा में डाल सकते नहीं, और, और कूड़ा कचरा के साथ ही साथ दोस्तों हम किसी गड्ढे में खान कर डाल देंगे तो हमारा जो कूड़ा कचरा है उसका सही इलाज हो जाएगा। आप अपना से भी लिख सकते हैं। क्लियर। तो अब देखते हैं हम कि अब हम आगे क्या सीखने वाले हैं। तो इसका जो आपको apshisht jal का निपटान जो है आप लिख लीजिएगा कि नहीं। चलिए हम इसको हम apshisht jal का निपटान हम लिख दे रहे हैं कि apshisht jal का निपटान आपको सबसे पहले सबसे पहले गलने वाले पदार्थ को किसी एक किसी एक गड्ढा में गड्ढा में गड्ढा में डाल कर छुटकारा पा सकते हैं। समझे?
तो दोस्तों इस प्रकार से आपको हो जाएगी। तो आप अपने से भी लिख सकते हैं कि अपशिष्ट जो जल होता है यानी खराब जो दोस्तों पदार्थ होता है, आप उसको किस तरह से मतलब बच सकती हैं। तो उसको हम क्या करेंगे कि किसी जगह पे ज़्यादा मतलब भीगेंगे नहीं, और दोस्तों हम कूड़े कचरे में डालेंगे तो बेहतर होगा, समझे। यानी दोस्तों जितने भी आपके सामने कूड़े कचरे भी जो सामान डालने वाले होते हैं उनको कूड़े कचरे में ही डालिए ताकि आपका जो पर्यावरण है प्रदूषण ना होए। ठीक है दोस्तों, तो चलिए अब हम देख लेते हैं कि आगे हम क्या सीखने वाले हैं। अब दोस्तों सीखते हैं कि सार्वजनिक स्थलों पर स्वच्छता। अब दोस्तों सार्वजनिक स्थल क्या होता है तो हम सबसे समझेंगे पहले। सार्वजनिक स्थलों पर स्वच्छता, तो सार्वजनिक जो आपका स्थल होता है, क्या आप रेलवे स्टेशन, बस स्टेशन या दोस्तों एयरपोर्ट, अस्पताल आदि, मेला, ये सब आप भीड़ दोस्तों देखे होंगे, वो होते हैं आपको सार्वजनिक स्थल। क्लियर। तो दोस्तों वहाँ तो आप गड्ढा तो नहीं खान सकते हैं, नहीं ना खान सकते हैं, या दोस्तों खान भी सकते हैं तो वहाँ दोस्तों कुछ देर के लिए दोस्तों आपका कूड़ादान यानी दोस्तों होना ज़रूरी है। तो सार्वजनिक स्थलों पर दोस्तों हम किस प्रकार से स्वच्छता कर सकते हैं, तो हम वहाँ पे दोस्तों क्या करेंगे कि कूड़ादान यानी दोस्तों वहाँ पे कूड़ादान हम रख देंगे और उसमें ही सब चीज़ों को डालेंगे, तो वह क्या होगा कि वह सार्वजनिक स्थल जो है स्वच्छ हो जाएगा, यानी दोस्तों अच्छा हो जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार से हम सार्वजनिक स्थलों को दोस्तों स्वच्छता कर सकते हैं। <coughs> समझ में आया या नहीं आया? नहीं आया तो दोस्तों आप वीडियो को दोबारा देख लीजिएगा, और नहीं तो लास्ट में दोस्तों कमेंट कीजिएगा कि यह पार्ट हमको समझ में नहीं आया। ठीक है, तो अब देखते हैं कि आगे जो हम सीखने वाले हैं वह क्या सीखने वाले हैं। दोस्तों आपका जो चैप्टर है ना समाप्त हो चुकी है, आपका जो दोस्तों चैप्टर है समाप्त हो चुकी है। क्या दोस्तों आपका जो चैप्टर है क्या हो गया, समाप्त हो चुकी है। आपको दोस्तों जो चीज़ नहीं आया है दोस्तों आप कमेंट में लिख दीजिएगा, मैं आपको सॉल्यूशन बताऊंगा दोस्तों। तो आपका जो चैप्टर है दोस्तों समाप्त हो चुकी है, समझे, आपका जो चैप्टर है दोस्तों समाप्त हो चुकी है। दोस्तों जो प्रश्न आपको सवाल जो है, जो अध्याय में दोस्तों आपका जो सवाल होगा वे सवाल आप, और हाँ दोस्तों महात्मा गांधी जी के कहना था कि दोस्तों गंदगी में रहना जो है ना, गंदगी में रहना मतलब बात हम कहना भूल गए कि महात्मा गांधी जी बोले थे कि गंदगी में रहना दोस्तों गुलामी से ज़्यादा खतरनाक है। दोस्तों गुलामी सह लीजिए चलेगा, लेकिन गंदगी में रहना बहुत खतरनाक है। ठीक है दोस्तों, तो इसलिए आप सही जगह पे रहें और दोस्तों उसे अच्छे तरह से नाली अथवा नदी जो खराब पानी होते हैं उनको दोस्तों आप अच्छी तरह से बहाइए।
ताकि आपका जो पर्यावरण है स्वस्थ रहे और मेरा भी पर्यावरण स्वस्थ रहे। तो आपका जो चैप्टर था दोस्तों, इस चैप्टर का मतलब आपको समझ में आया कि नहीं आया? यह जो चैप्टर था दोस्तों, ये इसका मतलब आपको समझ में आया कि कुछ नहीं आया? तो दोस्तों ये जो चैप्टर था apshisht jal दोस्तों आपको समझ में आ गया, और उसके कारण वो किसके कारण होते हैं और उसका निपटान क्या हो सकता है। तो दोस्तों apshisht jal तो आपके कारण किसके कारण होते हैं कि आप ज़्यादा पानी का उपयोग कर लें कर लें तो इसके कारण जो होता है apshisht jal होता है, खराब जल हो जाता है। तो समझे दोस्तों, और उसका जो निपटान है क्या हो सकता है, यानी दोस्तों छुटकारा हम कैसे पा सकते हैं, तो उसे गड्ढा खान के रखते और अच्छे पानी, ज़्यादा पानी मतलब उपयोग नहीं करनी चाहिए और अच्छे पानी का हमें अच्छे से मतलब उपयोग करनी चाहिए। तो वे जो होता है दोस्तों apshisht jal का होता है आपको क्या निपटान होता है। तो दोस्तों आज हम जो सीखें, आज के बाद जो अगला चैप्टर जो आएगा, अगला जो अध्याय आएगा, जो चैप्टर आएगा दोस्तों, हम agle lecture में हम डिस्कस करेंगे। और दोस्तों आज के बाद ये जो लेक्चर है समाप्त हो चुकी है, और जो आपके सवाल, जो आपको मन में डाउट होगा दोस्तों, आप वीडियो के कमेंट में बताइएगा दोस्तों। क्लियर दोस्तों? तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों चैनल पर बने रहें।